नौशकार खबरों की दुनिया में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं जनसत्ता.com और मैं हूँ आपके साथ नीरत सिंग केंद्रिय सूचना आयोग ने प्रधान मंत्री कारयाले को पीम नरेंद्र मोदी की विदेश यात्रा में सरकारी खर्च पर उनके साथ जाने वाले लोगों की सूची देने को कहा है पीमो सुरक्षा कारणों का हवाला देकर लगतार ऐसे लोगों की सूची देने से इंकार करत लेकिन अब मुख्य सूचना आयोकतार के मातोर ने सूचना का अधिकार कानून RTI के तहत दाखिल अरजी पर लोगों की सूची सौपने को कहा है जो वर्ष 2014-17 के बीच प्रधान मंत्री की अधिकारी की आतरा पर उनके साथ गय थे उन्होंने सरकार के आपतियों को खारिस कर दिया नीरज शर्मा ने RTI कानून के तहट पिछले साल जुलाई में अरजे दाखिल कर ऐसे लोगों की सूची मांगी थी लेकिन उन्होंने लिस्ट नहीं सौपी गई थी नीरज ने सरकारी खर्श पर PM मोदी के साथ जाने वाले निजी कमपनियों के CEO, मालिक, पार्टनर और अन्य अधिकारी की सूचना मांगी थी उन्होंने PM के साथ जाने वाले प्रतिनिधी मंडल का हिस्सा बनने वाले लोगों के चैन के तौर तरीकों के बारे में भी जानकारी मांगी थी नीरज ने जुलाई 2017 में आटी आई कानून के तायत आवेदन कर जानकारी मांगी थी लेकिन PMO उसे बार-बार इंकार करता रहा जिसके बाद मुख्य सूचना आयुक्त आरके माथुर ने नीरत शर्मा की अरजिस्विकार करते हुए PMO को सूचना मुहया कराने का आदिश दिया है PMO के रवये से नीरत शर्मा ने कहा कि डॉक्टर मनमोहन सिंग की सरकार मोधी सरकार से जादा पारदर्शी थी फिलाल के लिए इतना ही और देखबरों के लिए देखते रहिए